देखिए, YouTube पर इसमें एक बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है Reuse Content को लेकर। हमारे बहुत से भाई बहन हैं जो हमें ये मैसेज किए थे, उन सभी की बहुत बड़ी समस्या ये समय है, जो खास करके नए यूट्यूब क्रिएटर्स हैं, YouTube पर जो नए नए आए हैं, नए लोग जो हैं कॉमेडी वीडियो या पढ़ा रहे हैं या फिर न्यूज़ टाइप का वीडियो, इस टाइप का जो कंटेंट बनाकर दिन रात वो मेहनत कर रहे हैं, अपना खून पसीना दे रहे हैं, अपना समय दे रहे हैं, एक बच्चे की तरह अपने चैनल को पाल पोस रहे हैं कि भैया एक दिन ये चैनल बड़ा होगा और हमें चार पैसा कमा कर देगा, हम इस पर मेहनत करेंगे तो। लेकिन क्या होता है, Reuse Content के कारण मेरे भाई YouTube उनके चैनल को मोनेटाइज करने से मना कर दे रहा है, या अगर मोनेटाइज है तो डिमोनेटाइज कर दे रहा है ये Reuse Content का हवाला देकर। तो इस समय ये इतनी बड़ी समस्या बनी हुई है। आज हम इस पर बहुत ही डिटेल से बात करने वाले हैं कि या ये जो Reuse Content होता है ये क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, कितना हद तक ये Reuse Content होता है, इन सारे मसलों पर बात करेंगे और इसकी समस्या क्या होती है यदि आप YouTube पर वीडियो बनाते हो, नए नए क्रिएटर्स हो और किसी अदर सोशल मीडिया का कंटेंट अपने चैनल में क्लिप यूज करते हैं, उसका वीडियो यूज करते हैं, तो किस तरह से आप यूज करेंगे। आपको कॉपी राइट कॉपीराइट तो मसला अलग चीज़ है, Reuse Content आपको नहीं आएगा, आप क्या गलती करेंगे कि Reuse Content आ जाएगा आपको। तो इन सभी बातों को यदि आपको Reuse Content का हवाला दे दिया, यानी आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं किया गया, तो उस समय आप क्या करेंगे, इन सारे जो आपके सवाल थे इनका जवाब एक ही वीडियो में मिल जाएगा। तो मेरे भाई सबसे पहले बताते हैं Reuse Content ये क्या है। Reuse Content होता है जैसे आपने किसी अदर सोशल मीडिया पर जो वीडियो पड़ा है वहाँ से उस वीडियो को लिया और लेकर उसे कैसे भी एडिट फेडिट करके अपने चैनल पर यदि डाल दे रहे हैं तो Reuse Content में आ जाएगा। यदि आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और बाद में ऐसे कंटेंट डाल डाल के आपने क्राइटेरिया पूरा किया और अंत में YouTube को अप्लाई किया भैया हमारे चैनल मोनेटाइज कीजिए, तो you YouTube जो है, YouTube टीम जो होती है वो हमारे आपकी तरह जो है वो इंसान ही होते हैं, कोई कंप्यूटर मशीन नहीं होती है। वो लोग आपके चैनल को ऑब्जर्व करते हैं और जब उन्हें पता लगता है कि ये तो कॉपीराइट, ये जो Reuse Content है, अदर सोशल मीडिया का कंटेंट आपने डाला है, तो उसको मोनेटाइज नहीं करते हैं। यदि आपका चैनल मोनेटाइज हो भी गया है तो भी वो लोग जो है उसे डिमोनेटाइज कर देते हैं, भैया ये Reuse Content का उपयोग कर रहा है। तो इन सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा कि हाँ आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। यदि आपका चैनल मोनेटाइज करने से मना कर दिया तो आपके सामने क्या रास्ते बचते हैं, इन सारे सवालों का जवाब मिलेगा। आप ही में से बहुत सारे लोग हमें ये सवाल पूछे थे जो नए नए लोग हैं, कह रहे हैं सर हम भी पढ़ा रहे हैं, हम भी पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो न्यूज़ टाइप का वीडियो बनाते हैं, अदर सोशल मीडिया का क्लिप उन्हें यूज करते हैं, तो वो लोग कैसे यूज करें, कितना हद तक करें, क्या करें, तो इन सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा आपको। एक कल आए थे हमारे साथी, उनका एक चैनल है, पैंतीस हज़ार के ऊपर उन पर सब्सक्राइबर हैं और 10 मिलियन को उनको शॉर्ट व्यू हो चुका था, फिर भी उनके चैनल को डिमोनेटाइज कर दिया। तो आप सबको मैं एक वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ कि आपको क्या करना है वहाँ पर, क्या नहीं करना है, और आगे मतलब आगे आप यूज करते हैं तो कैसे करें ये रीयूज़ करें अदर सोशल मीडिया का क्लिप यदि आप यूज करते हैं अपने चैनल पे तो कैसे करेंगे, क्या ध्यान में रखेंगे, क्या गलतियां नहीं करेंगे, इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, सारी की सारी जानकारी तभी मिलेगी, क्योंकि जो आधा अधूरा ज्ञान होता है वो खतरनाक होता है। तो आधा अधूरा ज्ञान आप लोग न लें, आप लोग पूरा ज्ञान लें और वीडियो को अंत तक देखें। और यदि वीडियो आपके लिए ज़रा सा भी लाभदायक सिद्ध हो तो अन्य लोगों तक शेयर करके हमारा सपोर्ट जरूर करें।
आप सबके सामने एक YouTube चैनल है जो कि काफ़ी बड़ा YouTube चैनल हो चुका है। आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पैंतीस हज़ार के प्लस इनका सब्सक्राइबर है और 10 मिलियन के ऊपर इनका व्यू है। जब इतना इनका हो गया तो ये अपने चैनल को जो है मोनेटाइज करने के लिए अप्लाई करते हैं YouTube पर, और YouTube ने इनके चैनल को रिव्यू किया और रिव्यू करने के बाद देखा कि ये चैनल में कुछ गड़बड़ी है, यानी ये अदर सोशल मीडिया का जो है कंटेंट उठाकर अपने YouTube पर डालते हैं, तो इस कारण जो है YouTube ने इनके चैनल को मोनेटाइज करने से मना कर दिया। क्यों मना किया, कैसे मना किया, ये आपको ऊपर देखिए मैं दे रहा हूँ डिटेल्स। देखिए यहाँ पर जैसे अप्लाई किया तो उसके बाद YouTube चैनल ने ये लिख कर भेज दिया इनके पास। देख रहे हैं आप लोग यहाँ पढ़ रहे होंगे क्या लिखा है कि your channel is not currently able to earn, यानी अभी ये आपका जो चैनल है कमाने योग्य नहीं हुआ है। क्यों हुआ है ये इन्होंने यहाँ दिया है, देखो what happen, यानी हुआ क्या है आपके चैनल के साथ, क्यों हमने ऐसा नहीं किया। तो देखो यहाँ लिखा है पूरा डिटेल्स कि हमारी जो उन्होंने कहा है कि we after receiving your channel using a combination of automated system and human receiving we found that it does not follows YouTube YouTube channel monetization policy. यानी हमारी जो YouTube टीम है जो आपके चैनल को रिव्यू करती है वो कोई मशीन नहीं है, बल्कि वह हमारे आपकी तरह इंसान ही है। और उन्होंने यह चैनल को रिव्यू किया और पाया कि आपका चैनल जो है अभी YouTube मोनेटाइजेशन पॉलिसी का उल्लंघन किया है, यानी Reuse Content, यहाँ लिखा है ना कि आपके चैनल ने Reuse Content का उपयोग किया है, यानी YouTube मोनेटाइजेशन पॉलिसी का उल्लंघन किया है, इसलिए हमने ऐसा किया। तो मेरे भाई अब आपके सामने दो ऑप्शन बचते हैं। जब आपका YouTube चैनल जो है मोनेटाइज करने से मना कर दिया YouTube ने, तब आप क्या करोगे? अभी मैं इस पर बहुत डिटेल से आपको बता रहा हूँ। Reuse Content, यानी आप दूसरे सोशल मीडिया का कंटेंट अपने YouTube चैनल पर प्रयोग करते हो तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या ध्यान में रखकर जब आप इसे प्रयोग करोगे तो आपके चैनल पर Reuse Content नहीं आएगा। तो इस पर अभी मैं डिटेल आता हूँ। पहले मैं ये बता दूँ, जब आपके अभी मना कर दिया YouTube चैनल ने, हाँ हम मोनेटाइज नहीं करेंगे, तो आप क्या करोगे? यहाँ लिखा है ना, here what you can do.
तो यहाँ पर लिखा है यानी आप, आप क्या कर सकते हो, आपके सामने क्या रास्ता बचता है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन नंबर एक दिया है। ऑप्शन नंबर एक में कहा है YouTube ने कि आप, आपसे कहा है कि यदि हमने कोई यानी हमारी YouTube टीम से कोई मिस्टेक हो गया हो, कोई गड़बड़ी हो गई हो, तो आप अपील कर सकते हैं। देखिए यहाँ स्टार्ट अपील लिखा है, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे चौदह दिन के भीतर, यानी जिस दिन आपका चैनल मोनेटाइज करने से मना कर दिया YouTube ने, उसके चौदह दिन तक ये रहता है अपील वाली बटन। ये आप लोग अपील पर क्लिक करके एक पाँच मिनट का वीडियो बनाकर, यहाँ देखो मैं अभी क्लिक करता हूँ तो यहाँ आएगा कि यहाँ पर देखो ना, यदि आपको लगता है YouTube ने गड़बड़ी किया है तब, वैसे नहीं। यहाँ लिखा है कि आप कोई वीडियो जो है शूट कर लीजिए अपनी ही लैंग्वेज में, और वो वीडियो जो है पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और वीडियो अपलोड करने के तीस सेकंड के भीतर जो है उसका जो है यूआरएल जो है वहाँ पर पेस्ट करना होगा, और अपने व्यूअर का जो है यहाँ पर जो है फीडबैक और या मिस्टेक गड़बड़ी क्या हुई है इसके बारे में बताना होगा। और यहाँ पर जो लिखा है ना create videos including how can you film and edit them, तो आपको बताना होगा कि आपने अपने चैनल को मतलब किस उद्देश्य से बनाते हैं, कैसे एडिट करते हैं, इन सबको यहाँ मेंशन करना होगा। तो ये तो हो गया ये ऑप्शन। यदि आपको लगता है YouTube ने गड़बड़ी किया है तो, यदि आपने सचमुच जानबूझकर गड़बड़ी किया है तो ये आपसे आपके लिए ऑप्शन नहीं है, आपके लिए तब ये दूसरा ऑप्शन बचता है। क्या है दूसरा ऑप्शन में? Edit your channel and reapply, यानी अपने चैनल को जो है, यानी अपने जो अपने जिस जो कंटेंट यूज किया है अदर सोशल मीडिया का, जिसकी वजह से Reuse Content आ गया, तो Reuse Content को आपको इस तरह से एडिट कर देना है कि वह एकदम यूनिक हो जाए, पहले जैसा ना रहे, उसमें कुछ आपकी वैल्यू ऐड होने लगे। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो उसके चैनल उस वो जो वीडियो है उसको डिलीट कर देना होगा। वो डिलीट करने के बाद यदि आपका जो है YouTube जो है मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया फॉलो करता है, यानी कि दस मिलियन जो दस मिलियन व्यू यदि रहता है, तो उसके एक महीना के बाद फिर से यहाँ जो देख रहे हैं ना रीअप्लाई, रीअप्लाई का बटन एक्टिव हो जाएगा। फिर से आप यहाँ करेंगे तो आपका हो जाएगा। लेकिन जो है YouTube क्राइटेरिया फॉलो करना चाहिए, एक हज़ार सब्सक्राइबर और, और दस मिलियन व्यू, दस मिलियन व्यू उस समय होना चाहिए, क्योंकि जब आप वीडियो डिलीट करेंगे ना तो जितना व्यू उस पर रहेगा व्यू चला जाएगा। सब्सक्राइबर तो रहते हैं सब्सक्राइबर, लेकिन वो व्यू चला जाएगा आपका, तो फिर से आपको क्राइटेरिया को मतलब बनाना होगा, तभी ये हो पाएगा। तो फिर ये आपके लिए तो यहाँ पर ये ऑप्शन बचता है। तो मैंने बताया कि जो आपके ये आ जाता है मोनेटाइजेशन पॉलिसी, जब YouTube ने मना कर दिया आपके मतलब, तो आपके सामने दो रास्ते बचते हैं। एक तो YouTube ने मिस्टेक किया है उसके अपील करने के लिए, दूसरा आप वीडियो को एडिट या डिलीट करके फिर से YouTube क्राइटेरिया को फॉलो करेंगे तो आपका चैनल के लिए रीअप्लाई के योग्य हो जाएगा। अभी जो मेन बात हमें यहाँ बतानी है मेरे भाई, मेन बात यहाँ क्या है कि Reuse Content, ये देख रहे हैं ना, ये Reuse Content, तो ये आता क्यों है, हम क्या करें कि नहीं आए, हम क्या गड़बड़ी करते हैं कि आ जाता है। इस पर देखिए हम लोग क्लिक करते हैं तब देता है यहाँ डू, मतलब हमें क्या करना चाहिए यदि हम दूसरे सोशल मीडिया का कंटेंट प्रयोग करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए।
तो यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स दिया है YouTube ने, examples of what is allowed to monetize, यानी आप मतलब कुछ एग्जाम्पल YouTube ने दिया है और इसमें कहा है कि आप इस तरह से यदि करते हैं तो आपके चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, यदि आप दूसरे सोशल मीडिया कंटेंट प्रयोग करते हैं तब पर भी। क्या है, ए फनी और thoughtful revision of content that you did not originally create. यदि कोई ऐसा कंटेंट जो आपने क्रिएट नहीं किया है लेकिन इस तरह से उसमें अपनी वैल्यू डालकर उसे फनी थॉट में बना दिया है, मजाकिया अंदाज में बना दिया है, तो वो जो है मोनेटाइज हो जाएगा। दूसरा क्या है, clip of other people's content as part of a critical review. तो यदि आपका पूरा कंटेंट है और बीच-बीच में छोटा-मोटा क्लिप यदि आप उसमें डाल देते हैं तो भी हो जाएगा, छोटे-मोटे से उतने नहीं होता, लेकिन वो जनरली आपका रहना चाहिए, बीच में थोड़ा बहुत डाल सकते हैं। यहाँ देखिए क्या लिखा है, a scene of movie where you have written and dialogue and change the voice over. यदि कोई मूवी का सीन है और उस सीन को आप ले सकते हैं, लेकिन उसका डायलॉग जो है और उसकी वॉइस जो है वो अप-, अपनी अगर डाल देंगे, अपनी तरफ से कुछ वहाँ उसके अंदर बोल देंगे, भले सी पिक्चर कुछ और हो, लेकिन यदि आवाज़ आपकी रहे, जेन्युइन रहेगी तो भी मोनेटाइज हो जाएगा। ये भी है। यहाँ लिखा है replace of a sports tournament you have explain what a computer did you succeed fail. तो इसके बारे में जैसे होता है ना कि कोई जैसे गेम है उसकी आप पिक्चर चल रही है, आप उसमें कमेंट्री यदि कर दिए हैं, आप अपनी भाषा का प्रयोग कर दिए हैं, अपनी वॉइस का, तो भी हो जाएगा। अब यहाँ देखिए अगला क्या है कि reaction videos where you comments on original video. यदि कोई वीडियो है, जैसे ना आप लोग देखते होंगे कोई ऐसा वीडियो है और यहाँ आपका चेहरा दिखाई दे रहा है, यानी आप भी मतलब वहाँ पर वीडियो के बारे में, यहाँ वीडियो आपका मान लीजिए यहाँ आप हो गए और यहाँ आपका वीडियो चल रहा है, तो वीडियो को देखकर आपने रिएक्शन दिया है, हंस रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, यानी आपकी भी इमेज, आपकी भी वैल्यू यहाँ ऐड है, तो भी हो जाएगा, भले से कंटेंट दूसरे का हो। अब लास्ट में यहाँ दिया है कि edit footage from the other creator where you have, ये क्या है, स्टोरी लाइन और कमेंट्री। यही मैंने बताया कि, कि जैसे फुटेज कोई आप ले लिए और उसको चला दिया, फुटेज चल गया थोड़ा सा, उसके बाद आप अपना उसमें रिव्यू दीजिए, रिएक्शन, हाँ ये ऐसा था, जैसे मोदी ने कुछ बोल दिया पहले मोदी का वहाँ कंटेंट चला दीजिए, उसके बाद देखिए फिर बताइए अपने हिसाब से, हाँ ये मोदी ने ऐसा करना चाहिए था, ऐसा नहीं, ये होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो इस तरह का रिएक्शन, कमेंट्री। तो चले अब हम लोग अब देखते हैं, ये तो आपको उदाहरण दिया क्या करना चाहिए आपको। अब आप यहाँ दिया है कि क्या नहीं करना चाहिए, यहाँ देख रहे हैं लिखा है क्या नहीं करना चाहिए, तो इसका एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर। तो ऐसा नहीं कि किसी सोशल मीडिया से आप छोटा-मोटा क्लिप जो है वहाँ से काट कर लाए और उसे शॉर्ट वीडियो भी अगर बना देते हैं तो भी मोनेटाइज नहीं होगा। यहाँ क्या दिया है कि कलेक्शन ऑफ सॉन्ग, यानी अलग-अलग कलाकार के जो गाने हैं उसको आपने लिया सोशल मीडिया से और उसको जोड़-जोड़ कर खूब कई घंटे का वहाँ गाना, जैसे होता है ना कई गानों को जोड़कर एक ही वीडियो में कई सारे गाने अटैच होते हैं, तो कुछ लोग ऐसे अटैच करते हैं, सोचते हैं खो जाएगा, तब पर भी नहीं होगा, ऐसा भी आपको नहीं करना है।
अगला दिया है कि clips of moments from the favourite shows edit together with little और नो नरेटिव, यानी क्या कहा है कि मतलब जैसे आपने कहीं कोई शो हो रहा है, सीधा का सीधा आप वहाँ से जो है उसको शूट किए और वैसे डाल दिए, उसमें खुद की वैल्यू कुछ नहीं है, तो वो भी मोनेटाइज नहीं होगा, यहाँ लिखा है। अगला है यहाँ content uploaded many times by other creator, यानी दूसरे क्रिएटर का जो है वीडियो यानी आपने एक आध बार कर दिया हो तो वो माफ़ हो सकता है, लेकिन अगर ज़्यादा बार आपने उसे अपलोड कर दिया है तो भी अनमोनेटाइज नहीं होगा। भले से पहले आपका वीडियो बहुत सारा हो, लेकिन दूसरे सोशल मीडिया का आपने दो तीन कर दिया है अगर, तो वो रिजेक्ट हो जाएगा। अगला यहाँ दिया है promotion of other people's content even you even if you have their permission, यानी कोई आपका दोस्त है और वो आपको परमिशन दे दिया कि तुम्हारा चैनल प्रयोग कर ले, हमारे चैनल को काट कर अपने यूट्यूब चैनल पर प्रयोग कर लेना, तो भी जो है ऐसा नहीं होगा। यानी कोई भी सोशल मीडिया से आपको परमिशन दे या न दे उससे नहीं मतलब, वो वैसा का वैसा आपको प्रयोग नहीं करना है कंटेंट को। तो इस तरह का जो है मैंने आपको बताया पूरा डिटेल्स, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स दिया कि यहाँ पर आपको थोड़ा जल्दी से बता दे रहा हूँ कि जब मतलब यहाँ हुआ क्या, यानी इन्होंने Reuse Content का प्रयोग किया था, इसलिए इनके चैनल को मोनेटाइज करने से रिजेक्ट कर दिया। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन बचते हैं, यदि आपको लगता है YouTube ने गड़बड़ी किया है तो आप यहाँ से अपील कर सकते हैं, यदि आपको लगता है नहीं हम ही गलत हैं, YouTube ने नहीं गल-, गलत किया है, तो आपके लिए यहाँ पर जो है ये दूसरा ऑप्शन बचता है, वीडियो को एडिट या डिलीट करके फिर से रीअप्लाई बटन जब यहाँ एक्टिव हो जाए उसके बाद आप अपना कर सकते हैं। इसके बाद मैंने आप सबको बताया मेरे भाई, यहाँ देखिए Reuse Content पे जाकर कि आपको क्या करना चाहिए कि आपको जो है Reuse Content का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, और यदि आप क्या कर देते हैं यानी का आपको क्या नहीं करना चाहिए, इसका एग्जाम्पल दिया है। तो मैं ये सब पूरा डिटेल्स आपको बताया। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।